तो आपनो जावा स्क्रिप्ट नो शेकंड लेक्चर से अगर तमें फर्स्ट लेक्चर नाती जो यह तो तमने बीजिक कदा ज नहीं ख्याल होई यह तो ख्याल छे तो आज है आपना जारू करें शेकंड लेक्चर जावा नो तो लास्ट लेक्चर मां आपने जो यह तो के क्लायांट से स्क्रिप्टिंग सूच है वेरेबल सूच है तो वेरेबल करीदे बने बीजिक फंक्शन करीदे बने कंडिशन इफ जो यह ले पछी लूप नो ओर्यू ले देलो करीदे लखाए अन्ने पोपप बोक्स आमां बे आपना पोपप बोक्स आपना जोएला अवे आजे आपने टोप्टिक चालू करोंगे एडवांस जावास्क्रिप्ट नो एटले के आप फॉर्स्ट लेक्चर मां मां तो जे फॉर्स्ट वीडियो मां तो एमां थी कदाच एक क्वेस्टिन पुछाई सके आजना लेक्चर म अब्जेक्ट करें बने उतानों अब्जेक्ट करें बना वाए एंड मोस्ट आएमपी डी ओए मोडल अन्ने एनों यूज़ करें आपने करें जावास्किप्ट नो यूज़ करी सके आप तो अत्यासुद्य आपड़े आमां आटली वस्तु जोएली से अगर निथी जोएली तो फर्स्ट वीडियो चेक करें लिए जो के वाट इस जावास्किप्ट ज़रूर्षुकाम पएड़ी जावास्किप्ट थी थूशूं वस्तु थे सके क्लाइंट सेड़ अन्ने सर्व साइड प्लस एडवांटेज डिसएडवांटेज चावास्किप्ट ना पच्छी आए एक ठीकल क्वेश्चन पूछाई सके क्लाइंट सेड़ वह सी सर्वर साथ स्क्रिप्टिंग मां सो डिफ्रेंस से अच्छी स्टार्ट करें रूँ प्रेक्टिकली के स्क्रिप्टेग स स्कुप्टेग खरतक लखाई स्कृिप्टेग क्या लखाई ऐह एमा परेट तरन टाइप जो एक्श्टरणल के लखई शको ? head मां लखी सको अथ्वा तो तमें body मां लखी सको आएक example छे के जिनेंदर body मां लखेली छे आए example छे के जे मां source आपीन तमें external मां JavaScript लखी सको तेहने आपने variable जोएला के अलग अलग टाइप ना variable छे तो जावा स्क्रिप्ट मां declare करवा मांटे एकज keyword छे वी ए आर वेरेबल अन्य एपन कंपल्चरी ना थी मतलब के तमें आवीरते लखो के वी ए आर एकवल टुटेन और यू कें राइट एकवल टुटेन तो आपने वेलिट छे अन्य जे common वस्तू छे इतो छे चावा कोई पाणन वेरियाबल करी ते बने तेन आपने कंडिशन जोई इफ कंडिशन तेन टर्नरी ओपरेटर पन जोए स्विच केश जोई हू त्रन टाइप नी लूप जोई फोर लूप वाइल लूप और डुवाइल लूप एना पच्छी छे स्ट्रिंग तो आपने स्ट्रिंग ना एक भी एक्जाम्पल पन जोई ला और इकाए बने सिंपलीच ये श्ट्रिंग बनाओ छीज तर्रों दो य्योट आपने क्इे स्ट्रिंग माला छांरिल गर थेएरी पुछा एक चार माक्समा के राइट डाउन पॉपप बॉक्स तो आपने या थी लगवी पड़े तो जावास्क्रिप मां त्रॉन टाइप ना पॉपप बॉक्स छे अलेट जा पने फोस्ट लेक्षे ती स्टार्ट कर देएलेट बॉक्स पर लखाए तेन प्रॉंट बोक्स तो एलट एटले आवा टाइप नूँक एक बोक्स छे कि ब्राउजर मा आपने ऑप्ण आप शे यहां कई पड़ आपने स्ट्रिंग अथो मेसेजर शे अन्ने एक अच बटन अचे ओके तो एना माट आवी टेक एलट आपने ब्रेकेट नुआ तो मेसेज आ आपने वाके राखेलू अन्ने प्रॉंट बोक्स तो एनो एक ओप्शन चे प्रॉंट बोक्स एमासू थाशे कि तम्हें आयाँ जेपन मेसेज लखेलो चे आ जग्यानों मेसेज यहां डिस्प्ले थाशे अन्ने यूजर कईपन इन्पूट आप शे तो ए वेल्यू स्टोर हो थाशे आगना वेरियेबल मा मतलब कि अगर आवस्तु तम्हें लखेली ना थी तो यूजर पासे थी इन्पूट आउसे खरा पर इन्पूट के श्टोर नहीं थाए तो आजे आपने शरू कर दी पहला तो कन्फॉर्म बोक्स कर दे बने तो आएक एक्जाम्पल छे कन्फॉर्म बोक्स नूँ तो आप प्रोग्राम ने अंदर आपके जो वी के सुन लखेलू छे फर्स्ट आफ ओल आपनो बोडी बोडी ने अंदर में स्क्रीप लखेली छे कि आफेल्व स्क्रीप इसेल क्रेप्ट क्युल्स जावा श्क्रीप्ट क्युल्स नुखने क्क वेरिएबल बना आहे चे माई वेल्यू अभे माई वेल्यू ने अंदर ऊओ जए यूजरुच पासे स्टी जे पन इनपूट आवे चैंउं स्टोर कर आऊँ छू तो आयां ल अथ्वा तो false मतलब कि अगर user accept करे छे तो value आवसे true अगर user discard करे छे तो value आवसे false आना according मारेक event करावी छे तो मैं condition लेखी if आज माई value छे ये value true छे तो हुँ message print करा फिश के thank you for confirmation अन्ने अगर इक एंचल आपे छे एनों मतलब कि इस माने जाए यह वेल्यू जरसे मारी एल्स मां तो हुँ प्रिंट कराविस डोक्यूमेंट डोट राइट शोरी लेट सी कहानों आउट्पुट का यह टाइप नूं आवे छे तो जेरी ते लखेल हुछे के आर यू श्योर तो है आपने एक मेसेज आवेचे आर यू श्योर अभे हूं आप पूछू ओके ओके मतलब के ट्रू वेल्यू थाई तो डोक्यूमेंट डोट राइट थेंक्यू फोर कंफर्मेशन वाड़ मेसेज यहां प्रिंट थे ग्यों पड़े फ्वारी थी एक वखर रॉन करें जोई के खेंचल आपातीश हूँ आवे छे ओके अवे जिए हूँ आपणे यह किंसे लूप क्लिक करें तो एल्स पार्ट रांट थे डोक्यूमेंट डोट राइट मतलबा एक बेजिक एक्जेंपल छे जिना आधार आपने खबर पड़े कि अगर आ टाइप नूंके कोडिंग करूँ छे तो तम्में सूं करी सको तो बमें एक बोक्स आवड जिसे एलेट बोक्स कन्फार्म बोक्स औरने प्रॉम्ट बोक्स यूजर पासे थी फेल्यों लेव आवाँटे अमांटए प्रॉम्ट बाक्स। लास्ट लेक्चेर मां आपड़े अमुक एसाइमेंट आपेला तो एसाइमेंट मां आउग एक पूछे लू तमने पहला आपड़े एनुग सोल्यूशन जोएले के पॉर्स्ट क्वेशन आतो के राइट डावन जावास्केप तमारी स्क्रीन पर देखाईज रही हो छे तो आछे एक्सेसाइज वननों सोल्यूशन तो आमा तमने पूछेलू के एक वेरियबल बनाओ जैनि बाइडिफोल्ट वेल्यू साथ छे तो में माई नंबर नामनों वेरियबल बनायो एनि वेल्यू राकिदी साथ अन्ने एनि अन्दर त्रॉन एड़ करो तो सोटेंड ओप्रेटर नों यूज़ कर रही लो छे एटले के यह ता में आउपन लखी सको के माई नंबर इक्वल टू माई नंबर प्लस त्री अत्वा तो आज सोटेंड ओप्रेटर जे आपड़े सी प्लस प्लस मां सिखी गया और सिंपले नी वेल्यू प्रिंट कर आ एटले क्या आटलों एक मिशे जाओ शे अन्य आउट पूट आऊशे तो सेवन प्लस थ्री टेन ओके सेकंड एक्स्तिसर जाती के यूजर ने यूजर पासे थे यूजर नाम लो अन्य वेल्कम फोलोड बाई यूजर ने मतलब शा यूजर यूजर ये पन वेल्यू एक वेल्यू स्टोर करावीश तो के विंडो डॉट्रोंप्ट आनने मेसेज आपीश के बहुत नाम नाको जेपन नाम से स्टोर थर से मारू यूजर नेम मा अन्य वेल्यू सिंपली डोक्यूमेंट.wet थी प्रिंट करावीश देश मैं यूजर मां नाम आपेलूँ छे सरनी तो वेलकम छरनी आर इतनों प्रोग्राम आतो तेंट थाड प्रोग्राम आतो कोई रेक्टेंगल छे एनी लेंद्थ औने वीड्थ यूजर पासे थी लो औने आउट्पूट आपो मतलब प्रोग्राम काया टाइप नू पूछे लो के जपोज के आर इतनों कोई बोक्स छे तो एनी आ वेल्यू औने आ वेल्यू यूजर पासे थी लेवानी औने जे पन आवे एनने आ फोर मिला थी आ एक्चुली शू करें चे तो के आसाइड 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 औने आसाइड एटले के टू टाइम्स एक्स एन टू टाइम्स वाई आब इन्हों शर्वाड़ों करें आउट्पूट आपने बतावानों तू तो एन्हों सोल्यूशन छे के फ़र्स्ट ओफ़ चू कीदू छे के एक लेंथ वीर्थ अन पेरामीटर नाम नात्राण वेरेबल बनाए वेरेबल तमने जेपन नाम गमें यापी सेको छो अवे विंडो डॉट प्रोम्ट थी यूजर पासे थी पेला हूं लेंथ लेंथ ल करें लेशे अन्ने फाइनाली एड दे एंड जे फोर्मिल आपे लेशे फोर्मिल लेंथ लखे जी दी के टू इंटू लेंथ प्लस वीर्थ जे पनावसे पेरामीटर मां स्टोर थाशे अन्ने आपणे प्रिंट करें देशी वेल्यू सपोज के एक सैडने वेल्यू से 2 बिजी सैडने वेल्यू से 3 तो आउटपूट 10 आउटपूट करें तो आर इतनो तम और बोक्स है तो आ वेल्यू आपई में 2 आ 3 आ 2 एं 3 तो प्लस 3 5 प्लस 2 प्लस 3 5 5 5 5 10 क्लियर एंड लास्ट एक्जाम्पोल आतू के यूजर पासे ती फेरेनाइट मां वेल्यू लो औने शेल्यू चेस मां आउटपूट आपो आवा क्वेस्चन जीटीव मां बहुवखत पूछाए गेला छे तो आ केस मां तमने शेल्यू चेस मां थी फेरेनाइट मां वेल्यू करें तो आने अंदर आपड़ा यूजर पासे ती एक वेल्यू लिज दी तो डायरेक एकज लाइन मां लखी दी उचे के प्रॉम्ट मां यूजर पासे ती वेल्यू लिज दी अने एने फ्लोट मां कनवर्ट करें फेरेनाइट मां स्टोर कराई आएक मारों सिंपल वेरियेबल छे अने डोक्यूमेंट डोट राइट थी ए वेल्यू में प्रिंट कराई तो लास्ट ये एक्सेसे जाति एनुँ एक्सेस केंप्रीट छे फरॉम्ट बोक्स पालाउ अपर ये त्रण ठाइप ना दन मां बोक्स जी दा एक्सटरेणल जावाक्रोन टेंगर्श अब्जिश करें चकिनूरों हों तो पहला तो ओब्जेक्ट चुँँ क्या है तो तम्हें C++ जावा मा बनी गया कि एक क्लास अशे अन्ने एना ओब्जेक्ट अशे अन्ने आ कोई पन ओब्जेक्ट अशे एनी अमुक मेथड होई शके Constructor होई शके अन्ने आब ऊब्जेक्ट नी प्रोपर्टी होई सके तो अपड़े फ्रीवेशली जैरीं ते अब्जेक्टने कोई गाड़न करता था फंडरी तो अब्जेक्ट नेम डोट एनी मेथड अब्जेक्ट नेम डोट एनी प्रोपर्टी आ रिद आपने एक फोल करता था लेके जावास्क्रिट माँ जेपन वस्तो आपने जोईरी आशी इदरेक वस्तो आ पोलो करें छे पोर एक्जेमपल आपड़ा एक कोई पनल अब्जेक्ट छे एनी प्रोपर्टी नो यूज करो छे तो मेह एक वेडेबल बनायो छे यहनू नाम छे मेसेज एलो वर्ड आवे आँ हेलो वर्ड नी लेंथ केट ली छेक करूँ अशे तो आ मेसेज एटले के आज जे वस्तु छे एक प्रोपर्टी छे लेंथ अगर ना जे लेक्चेर आता एमा स्ट्रिंग नी आम प्रोपर्टी छे नी लेंथ तो आपड़ या प्रेक्टिकली जोवी के प्रेक्टिकली करीरते थाई छे ओब्जेक्ट एंड प्रोपर्टी तो साउती पहला एक वेरियेबल बनाएलो छे वेरियेबल वेरियेबल नाम चे नेम नेम नी एक वेल्यू सेट काय दिदी शनी बिजु एक वेरियेबल बनायो एल अन्ने एल ने इंदरूं स्टोर कराऊच्छु नेम.length मतलब के आया जे जेपन इन्पूट आपेल होचे आपड़े एनी length जेपन हाशे यानी इन्द स्टोर थाशे एन document.write length of name आमें message प्रिंट करावडायो अन्ने प्लस एल करीने आ वेरियेबल माँ जेपन वेल्यू होचे या या प्रिंट थाशे तो लेट सी आउटपूट सुमावे छे तो आज इन्पूट छे एना अकोर्डिंग एन्नू आउटपूट एलनी length थाई छे 5 clear next topic is के आपड़े चावास्किप्त थ्रू ओबजेक्ट नी method पान खॉल कराई सकी तो एनी simple syntax होचे तो के object name dot method name आपड़े एन्नू पाना प्रेक्टिकल ए आउटपूट जोईली के सुम के वाम आगे छे एनी basic syntax होचे तो के object dot method name variable एक बना एलो छे name पेला ना एक्जम्प प्रप्रामाने value आपड़े छे में सरनी आजे पन value छे आ केमल केस मां छे तो फॉस्ट लेटर केपिटल छे वाकिना वजा लेटर स्मॉल छे बट मारे उकरूँ छे के आजे पन छे बदाक अपर केस मां जाता हो जोई तो आएक string न पास कर से एनी अपर केस मां कर दे से एटले के एपिटल लेटर मा आई जासे दर एक वस्ट और इजे वेल्यू आवे छे एन्ने में एक variable मा स्टोर कर आई तो आप बीफोर एन आफ्टर चेक कर आओ आए पहला नेम सिंपल मेसेज प्रिंट कर आयो और वेरियेबल एटले के आई वेरियेबल मा जे वेल्यू अशी स्टोर था से प्लस बीया याटले के माले न्यू लाइन जो एची तो में एस्टीमेल ने एमड़ कर आई हुछे आमा देन डोक्यूमेंट डोट राइट अगेन मेसेज अन्ने आजे वेल्यू शे में आया प्रिंट कर आई तो आपड अपरकेस मा आउट कुटा हो से क्लिया जे मेसेज छे बाई डिफोल्ट पेला जे मेसेज छे यह आयो अन्ने अपरकेस मा कनवर्ट करवा थी अपरकेस मा आयो तो आए ते तो मैं कोई-पांड ओब्जेक्ट नी मेथड और अन्ने प्रोपर्टीज नो यूज करी सको चुँ अटला टाइप नी चावा स्क्रिप्ट मा इन बिल्ट ओब्जेक्ट आपेला छे एमां ती आपड़े स्ट्रिंग जोई वतारे स्ट्रिंग नी मेथड छे इस जिते डेट छे चाते ट्राइक करी से कोचो डेट मा शुआवे एरे छे बुलियन छे मेथ चे अटले के मेथ न आज तामारो शोकोल्ड पाई लेके तामारे आप पाई नी वेल्यू जोवी छे लेके मेनियोली 1.3.14 आवी वेल्यू एंटर नाथी करावी तो सु करसो तो क्या क्लास चे मेथ एननो एक आप प्रोपर्टी नो यूज़ करू के मेथ.py तो आप पाई नी जेपन वेल्यू से ही मारा वेरियेबल मा स्टोर थाशे इज जीते आप मेथ क्लास चे एनी sqrt मेथर नो यूज़ करूँ एटले के आना इन्पूट मा जेपन आप शो ब्रेकेट मा एनू स्क्वेर रूट फाइन करीने आ जग्याए स्टोर कराव से तो आपड़े मेथ नो जे एक्जम्पल चे एक्जम्प पर जोई ले तो आए एक आपड़ो वेरियेबल बनायो आपड़े पी नामनो वेरियेबल बनायो मेथ.py येटले के पाइनी वेलीव मारी पी मा स्टोर थाशे अन्य एक तो नमबर नामना वेरियेबल मा आज पी नी जेपन वेलीव छे ही स्क्वेर रूट इने स्टोर थाशे सिंपले में document.write थी मेसेज प्रिंट कराया हो कि पी ये पी नी वेल्यू आई चे एले कि मेस्ट.py ये पाई नी वेल्यू मारे ये प्रिंट थाशे तें ब्याई टेग ये न्यू लाइन एड थाशे अने नमबर ये जे पाई नू स्क्वेर रूट शूँ चे इप्रिंट थाशे तो आप पाई नी वेल्यू 3.14 आण ये नी स्क्वेर रूट चे 1.7724 शम्तिंग शम्तिंग अवे मेथ नी आना शिवाई नी अलग अलग बीजी घनी प्रोपटीस छे तो आछे e युलस नमबर शिमिलरली नेचरल लोग लोग 10 पाई जे आपड़े जोयू स्क्वेर रूट स्क्वेर रूट बाई 2 आउ चात्य प्रेक्टिस का इन चेक कर जो is it working for you or not then next one is math नी अमुक methods छे एमा थे आपड़े या त्यार एक method जोई square रूट इच जेते तमाई कोई नी sin value find कर शेको cos value तो exam माई कोई पण वस तूपूती सके demonstrate करो sin sin of x cos of x तो आपड़े आज exam पहले माँ अज एक वकद जोवी चोई लेक कर दे थाए छे तो example सो क्या हमागा चेक एक variable चे एन 1 एनी value में set कर आई 0 n2 नामना variable छे एनी value मां सो कराऊ चू तो के math function अथो math class नी sin function यूज गेरो अने एना input मां आपी दिदी में value n1 तोले का आनो मतले भें क्यों के sin of 0 आने जेपन value आउसे इस टोर थासे मारी n2 मां और simple में output मां टे लखी दिए document.write नमबर वन एज मेसेद प्रिंट थासे तेन n1 आ value मारी आयां खिया आउसे n1 new line and document.write number 2 simple मेसेद प्रिंट थासे और n2 एटले के आनों जे output आवे छी n2 मां श्टोर थेलू ये output आयां प्रिंट थासे तो clear number 1 0 छे and sin 0 नी value 0 होए तो sin 0 नी value 0 तो आर इते तमें math नी अलग अलग कोई पन प्रोपर्टी नों यूज करी सको छो next is user defined object होए आपड़े पोता नों object बना होए तो करी रते बने तो एमा simple आपड़े new keyword नों यूज करो पड़ से श्पोज के मारे person नाम नों एक object अथवा class अथवा user defined object बना होँछे तो script tag नी अंदर हूँ person लखीज अवे एनी अलग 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 properties छे के person नी शूँ होई शके तो के एक आपड़ो person छे सपोज या person छे एनो first name छे last name छे एनी age छे इनो i color छे आपड़ीपल होई शके तो आपड़े एक सुका सुके दर वक्ते अलग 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 बनावे अपड़े जारे class अने object c++ मा भनेला त्यारे पने वह तू के एक student नामनो class बनाए दियो तो दर एक student ना पोता नू first name आशे पोता नू enrollment नंबर आशे ए टाइप नू कोई बनावे छे आपड़े पोता नू तो आरी ते बनचे यहां जे पन user-defined object बनावे छे नू नाम equal to sign कल ब्रेकेट स्टार्ट अने हवे आनू प्रपोर्पोर्टी नू नेम कोलन प्रोपर्पोर्टी नी वेल्यू अने आने एक्सेस कहिते था छे तो एक्सेस करवा माटे सिम्पल वस्तू छे कि जे पन तमारा object बनाए लो छे इनू नाम डॉट एनी प्रोपर्टी तो अपड़े आ आउट्पूट प्रेक्टिकाली परफॉर्म करीने जो भी तो user-defined object सेम एक्जाम्पल छे तो अमा में एक प्वर्षन डिफाइन करो प्वर्षन छे आ इक्वर्टो नी श्टाइन बाकिया से तो आउट्पूट नहीं आवे tremendous tovern, predominant, divant प्रेक्राइन ज्याँ छे more traveling is and eye color अठ dialect में यह जिए प्वर्षन हे एक करो प्रेक्ट प्रींट कराको होत्यतु में तो simply में प्रींट कराक मirend document.write एक message print थर्षन हे फ्वर्स्न अब्वेरेबल यूज करो आप ए вес आपड़ेखे plus परस नी में पर्षण सेंटंगे, आया ही, आपने मिली प्लस प्रैर मैंगे प्रिंट सकते नतरी। टटूपलेाले बेप्रिम नीम मातने टेन सब्सक्रीद यरी अपने इस प्रैर सद सले परोपलों प्लस प्लस नी sevक प्रोपर्टी आप्रें कहरे शन geldi तुमरू लनेम एज ने आइ कलर तो मैं जे फर्स्ट नेम मां वेल्यू आपेली मैं आवेश है शेकर नेम नी वेल्यू तिन थर्ड एन और्थ तो आर्थ यू अपरोब यूजर डिफाइन ओबजेक्ट कि पोता नो यूजर डिफाइन ओबजेक्ट बना होए तो कहीते बने आज जग्या है अगर कोई मेथड आशे तमारा अंदर बनाएली तो तम्हें मेथड ने पने एक्सेस करी सको छो लेके यूजर डिफाइन ओबजेक्ट नी अंदर तमारे आएक सपोज के आएक एक एक्जम्पल छे के जेनी अंदर में एक मेथड नो यूजर करेलो छे तो एक परसर नामनों फॉंक्शन बनाएं यूँ में के जारे भी नव कंस्ट्रक्टर बन छे तो के परसर न वन न्यू थी कोल थाशे तो आँ नेम मोदी अने पचास आ त्रण वेल्यू फॉर्स्ट सेकंड एन थड मा जाशे यूजर के आया अब शपोज के आपने फॉर्स्ट नेमचेंज गराऊ चे तो परसर न वन डॉट फॉर्स्ट नेम जज और चएंज फॉर्स्ट नेम नेम मे तो आपने सब्समें भी त्रण पर्सीे और सरद कर देशे तो के इसमेथी एकसेप्ट करता watch you प्वंक्षन नूँ नाम अन्य इस्टोर क्या करायावाचे तो के स्टोर करायावाचे फॉस्ट नेम माँ एड़ले के पेला वेल्यू नरेंद्र होतु तो एनी जग्या या आपड़े फॉंक्षन थी वेल्यू शेट करावीची नमो अन्य एलर्ड थी मेसेज प्रिंट थसे जे आपड़े पेला जो एलू इस वस्टो छे नेक्सट वन इस डोक्यमेंट अब्जेक्ट मोडल अवे अगर थीरी पूछाएचे तमार थीरी बईस पेपर निकड़ेचे तो सात माक्समा प्वेस्चेन पूछी शके के एक्सप्लेण डी ओ एम एटले के डोक्यमेंट अब नो कंचेप्त में न्यों चो फस्तित में में जोरा फिरे एक जोरी तकहें तमारू जे ब्राउजर छे इब्राउजर मां चेतली पण वस्तु छे एक विंडो नो ऑबजेक्ट छे पच यहनी अंदर लखेल स्ट्रींग अभर शे के एलेट बोक्स छे के एस्टीमेल के CSS content छे पण वस्तु छे इदरेक वस्तु विंडो नो एक object छे एटले कि आत्या सुधी आपड़े उलेखु छे के document.write बट एक्चुली इसु छे तो के window.document.write पर आ विंडो छे इप डिफोल्ट छे एटले के आपड़े लगता नती बट एक्चुली इसु छे तो के window छे एटनो एक object छे डोक्यूमेंट अने एटनो method छे write तो theory पूछाई छे तो आवस्तु लखवाने छे आपड़े अत्या सुधी जे परफॉर्म करी छे या document उपर छे next lecture मतलब upcoming lectures नी अंदर आपड़े आवस्तु तम्हे self parent window ने टोप अब बजु HTML मां जोई गया frames नी अंदर के frame redirect कराई छे तो क्या कराई छे तो एक्चुली आवे छे क्या थी window मां थी then frame and frame set then navigator एटले के right hand side मां छे up down अथ्वा नीचे नी बजुमा left right navigation उपर क्या काम करूँ छे तो एमा आवसे location access करूँ माटे then history आदरेक वस्तु object छे नो छे तो के window नो document आपड़े अना screen तो आमा ती अमुक वस्तु आपड़े जारे event 6 रूख त्यारे काम आवशे तो लास्ट लेक्च आना पच्छी नो जे लेक्चर श्ता से इनी इंदर कोईपन event handle करीरते थाई तो इवेंट आवे छे क्या थी window माती तो जारे theory पूछाई तो आवस्तु तमारे explain करवाने रेशे देन आमुकेन या प्रोपर्टीस छे self-explained थाई जासे एक उखते मात चो लेख बपड़े जासे के सुन के वा मागे छे अगर डोम पूछाई तो आद दरेक वस्तु जेटली याद रेटली लखे जेवानी एन आमुकेना by default methods छे एमां ती आपड़े write चोईलू चीवी ते write छे, easy ते write ln छे बट एमां सुन थाचे तो के at the end एक newland केरेक्टर एड थाई जासे तेना करता मैं कोई stream बीज काम करो छो लेके continuously input आवे छे तो stream open करा माटे open and close छे आ वस्तु आपड़ा माटे नवी छे चे आजे आपड़े भणवन आची get element by id, get elements by name and get elements by tag name आयां सवती वादारे भूल थाई चे आयां s न थी बाकिना बेमा s छे एनो मतलब के जारे get element by id आउचे and get elements by name आउचे तो जारे तमने एक माक्समा प्रोग्राम पुछाई चे के perform get element by id आतो आतो बाई डिफोल्ट एवी ते ना आवे तो एव किते लो के user पासे इन्पूट लो तो अत्ते शुद्य आपड़े user पासे इन्पूट करेते ले ता तो के prompt box मा यह प्रेक्टिकली चारी वस्तु ना थी मतलब दर वक्ते prompt ना आवे तो user पासे इती ब्राउजर मा आपड़े एक form जेव बना वड़ावशू एक text box अर्शे इ text box मा जे पन value इन्पूट करा वड़ावे छे इन्पूट गेट करो अमाटे नी आत्रण मेठोड छे getElementById एटले के तम्हें id नो यूज़करी ने value फाइंड करे शको अत्व इन्हा नेम ना आधारे अत्वा tag ना आधारे तो के तम्हें जारे html बनता तो एमां आपड़े आउँ लगता क्या id equal to something तो आ id ना आधारे एनी अंदर शूफ value लखेली छे फेच करे शकाए तो first topic is getElementById तो तमारू आए simple HTML छे एनूँ एक simple input छे type equal to text एतले एक text box बन छे and id मा लखेली छे my text तो आँ input नी अंदर जेपन वस्तू छे यह मारे get करावी छे तो जावास्क्रिप्ट मां लखी एक बेला variable लिदो केमके मारे store करावी ने फॉर्दर यूज करवानों छे तो document. a document compulsor छे केमके एनो बदी एनी जमेथर छे getElementById getElementById वह कया id नी value get करावी छे तो के my text लेके HTML नी अंदर my text छेपन छे एनी id उपर थी value get करावी छे और इच छेट थर्षे आनी अंदर बट आटलो लखवाती इस्यू थर्षे के element मार्षे तो लेका input element आया get थाई जाशे बट आपड़े नी value प्रिंट करावी छे तो आ variable name.string नी एक method छे value इप्रिंट करावी practical जो ही एटले वदा रख्या लावशे के सुन के वा मागो छू first example is get element by id तो पहला प्रोग्राम जो ही लेके प्रोग्राम मां सुन लखे लूँ छे message प्रिंट करावी छे body एंदर simple HTML वगर tag लखे लोगे तो अपन चाले simple input आव छे message प्रिंट थाशे enter name input tag वाए प्रो input type equal to text enter name नामनों के message आवशे box बन से id में set कर दिदे छे my text now एक button create करे लूँ छे button बन से आणा उपर लखे लूँ छे click me click me लखे लूँ आवशे then on click event छे आपड़े लास्ट लेक्षे माँ पन जो एली कि जहारे click था से तो त्यारे पर्फर्म करा उड़ा हूँ छे तो कि मैं एक function कॉल करायू एक function नाम छे f एटले के by default आटली वस्तू run थाशे message आवश by default वस्तू छे input tag छे अने एक button छे button उपर click करशू एटले आ function कॉल थाशे function मां छे लखे लूँ छे function मां एक variable बनायो छे n अने n शू करा छे get element by id आ element नाम उपर थी element फेज करशे अने n मां store कराऊ let's see तो जे आपड़ो message आतो ही message आई गयो छे input box, input box छे button उपर button आना उपर click करवा थी अत्यारे काई नहीं थाई region के खाली on click event मां match to करेलू छे करेलू छे खाली एक variable बनायो छे and get element by id थी खाली element ली देव छे अवे आने आपड़े alert box मां print करावी पर डायरेक खाली n variable ने print करावी के खाली n लखेलो हसे तो सु आउट्पूट आवे आपड़े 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 next one is get elements by name आपड़े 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 type equal EQ आपड़े document dot 条 आ इस आउसे बाई नेम आ एलिमेंट नाम होई आया बाजू माँ एरे ओफ शुरी आ यह त्या आप उपर छे रिजन के तम्हें रेडियो बोक्स पने ला आशो तो यहां रेडियो बोक्स माँ खबर आशे के सपोज के आम मेल छे आप फी मेल छे आऊ तम्हें फोर्म डिजेन कर सब्सक्राइल उसे तो तमारे बेडियो नेम प्रोपर्टी सेम आपी पड़े तो त्यारे आप एक्चूली काम कर से मतलब नहीं तो शुरू थाशे के बेडियो बोटन क्लिक थाशे तो एवा केस मां तमारे काया टेग नी वेल या काया नाम बाड़ो वेरियेबल जोई छी प्रोपर्टी से नहीं तो आनो मतलब सुरू ठाचे के मारे map नामना फोम मा अत्वा ब्राउजर मा चार के पांच तेग छे यहां तो फस्त वन इंडेक्स चार्व थाए 0 थी 0 थी सब पूस 4 एटले कि पाँच एलिमेंटर से तो आज चार 0 1 2 3 और 4 तो मारे फर्स्ट एलिमेंट जो सर जोतो अशे तो हूं शू लखेश के माइट टेक्स और स्क्वेर ब्रेकेट मा लखेश 0 सिमिलली लास्ट नी जोती है से तो हूं लखेश तो के माइट टेक्स और ब्रेकेट मा लखेश हूं 4 सिम्पल वस्तू छे और एनी वेल्यू मारे एलेट थी प्रिंट कर आई छे तो आए वेरियेबल और डॉट वेल्यू अपड़े आज प्रेक्टिकली जोही लेके करीटे का नेक्स्ट इस एलिमेंट बाइ नेम एक मेसेज छे एंटर नेम इन्पूट टेग लास्ट नेम इन्पूट टेग अटलब के आमास आना वर्ट पूट प्रिडिक करी है तो सूत आउँशे के एंटर नेम नमनों मेसेज आउँशे बाजू मां बॉक्स या बी- आर नत्ती एटले सिम्लल ली बाजू मां जाओ छे लास्ट नेम बीजू बॉक्स अने एक बटन छे क्लिक मी नामनों यहोँ ख्लिक मी नामनों बटन बना बन शे जेवोँ क्लिक मी उपर क्लिक था से एटले on click event चेक था से अन क्लिक मां लखे लूँ छे आपड़े f तो function f कोल थाचे function f मां सूँ छे तो के एक variable बनायो छे n नामनो n मां सूँ थाचे तो के get elements by name काया नाम उपठी तामारे element चेक करूँ छे तो के my name तो आमाँ चेक करचे तो के my name नामना बे छे ये मां थी काया तो के तामारे 0 ये टले के first one तो आँ enter name वाली value चे इस टोर्था से end मा अगेन लखे लूँ छे m तो पहला पन बढ़ बेरेमल लोगते जो ये लोगते डिक्लेर करूँ 0 ये ना थी by default शी तो लखे जी तो m equal to document.get elements by name अगेन आमा सेम नाम आपे लूँ छे बाट कई हो तो के second one one मां बंतलब के एक पच्छी मां एटले के आ अन्नी value हो 0 आ one अगर in between के एक बीजी वखत my name आवे तो ये ने value आव से 2 तो आपड़े second element एटले के एन्नी index of one ये value store थासे m अन्ने हूँ alert नी अंदर first value प्लस second value एटले के first name अन्ने last name ने कौन केट करवा मागो छू save एन्न चेक करी output शूआवे छे first name माँ suppose वो तेरा पूचु शूनी second name माँ mac click me उपर click करवा थी function call थासे अन्न आपड़े आउट्पूट माँ से alert माँ तो आनी भी आना यूज करीने तो में calculator पन बनाई सको मतलब जे वस्तु तो में get element by id थी करी सको is वस्तु get elements by name पन करी सको आनो तो गणाने question थाए के तो बचे आउँ सू काम आए पू id थी थाए जगतू तो तो सू करी सको तामें के generally id unique लाखता होई अन्ने name repeated होई सके तो तमें एक checkbox जीओ बनाई लूँचे तो एटले के तामारू एक form छे इनी अंदर एक वस्तु लेखो छे तामें के hobby अवे hobby नी अंदर तामें multiple checkbox राखे लाँचे तामार एउँ count करूँचे के user 1 छे एन्ने केटली hobby छे तो इकेस में सू करी सको तामें के 1 by 1 बदानी value लेवानी अगर आने tick करे लिए तो तामें condition चेक करी सको के if check करे लिए छे तेनी value 1 नथी तो value 0 अने at the end आ बजा 1 न सुरवाड़ो करो तो तामने खवा पड़े केटला checkbox tick थाईला छे तो आमा 2 out of 3 टीक छे कोई काई टीक नो करे लिए तो 0 3 टीक करे लिए 3 तो आ टाइप नू का एक लोजिक लखूँए त्यारे तामें getElementsByName use करी सको छो अजिनों लास्ट टोपिक छे इछे getElementsByTagName एनों मतलब के तमें tag ना नाम ना अधरे पण use करी सको तो लेके तमारा पासे अलग-अलग tag छे तो तमारे inputTagName value जोई छे तो आमाशू थासे तो के inputGetElementsByTagName काया tag नी value जोई छे तो के inputTag नी A of 0 पेला element नी value और बीजय element नी value तो एनों पान आपने फटाफोट एक्जाम्पल जोई ले तो के getElementsByTagName तो आमाशू कर्यों छे एक सेम टू सेम प्रोग्राम छे खाली आया में लखेलू छे getElementsByTagName अन्ने एलेमेट नू नाम आपने दो में इनपूट प्रिवेस प्रोग्राम आपने तो तमें तो आया चेक करो MyName MyName आपने तो नेम नेम ना आधर आशे तो आया नेम आपने पर से ID ना आधर आशे तो मारे ID आपने आपने tag ना आधर आशे तो tag नू नाम आपने पर से clear? सेम टू सेम आउटपूट आऊशे क्याम के प्रोग्राम ना लोजिक मा के खास फरक ना थी प्रोगा क्या मिए कि आशे कि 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 अ यूजर नूँ फोर्म बनावानु छे चेनी इन्दर यूजर नेम पास्वर्ड कन्फर्म पास्वर्ड और एक वटन तो तमारे चेक करवानु छे आ यूजर नूँ नेम और पास्वर्ड एड्मीन अने 123 होई तो वेलिड अधर्वाइज इन्वेलिड आत्यु तमारू फर्स्ट टास्क रिपीट करें दो तमारे चूप करवानु छे तो एक यूजर नेम बनावानु छे तेन पास्वर्ड तेन कन्फर्म पास्वर्ड और बटन आउट्पूट आ रितनु आउज होई एटले क्या नामाटे तमारे टेबल टेग नो यूज करो पडशे इन्पूट नो यूज करो पडशे तो फर्स्ट टास्क मारे चूप करनू छे तो जे तमने पीपीटी मां बतायलू छे कि एड्मीन नू नाम यूजर्नेम एड्मीन और पास्वर्ड 123 होए तो एलट आप आनुछे वेलिड अगर ना होए तो इन्वेलिड सेकंड टास्क जी चेए कैते अमारे चेक करवनों छे क्या जे पास्वर्ड माँ छे वेलिड अन्ने गण्फोम पास्वर्ड पास्वर्ड माँ छे ए डे वेलिड रीड ने चेक कराओ शपोज के आ वेल्यू तम्हें ए नाम ना वेरियेबल ना मा स्टोर कराएली छे आ वेल्यू तम्हें बी नाम ना वेरियेबल मा स्टोर करे तो सिम्पली चेक करो कि if a is equal equal b अगर true छे तो यह लखो के बहुत match एल्स कंफर्म पास्वर्ड डू नोट मेच आओ एक मेशेज प्रिंड कराओ होपके तमने आज सुधी माँ जेटलू भनाएव आवडी गियू छे अगर नसी आवड तू तो कमेंट करी शको छो अगर तमारे आज जेटला भी प्रोग्राम परफॉर्म कराएव लाचे यह प्रोग्राम जोई छी तो मने कमेंट मां लखी नापो तो तमने एक लिंक प्रोवाइड करी देश और आटली महिनत थी तमारा माटे कोई वीडियो बनाए रहो छे तो एटलीस जो तमने काम गमतू है तो लाइक करी दियो तो मने खवर पड़े के मुझे करू छुई त आधिशाम ने गमे छे के नहीं अथो तमने समझाए छे के नतिश समझा तू ओकए को फड़ी नेक्स लेक्चर मां शे नेक्स लेक्चर छे इल्ल आ जावास्क्रिप्ट ना लास्ट लेक्चर होसे इना पच्छी अपड़े चालू कर सू पी एच पी अगाना इंपोठन छे न्यूजपेपर मा अथुआ न्यूज मा एक्जाम केंसेल थावा ने वातु आवेशे एक्जाम केंसेल थाए के नाव थाए बट एज रा आईटी एंजिनियर तमने आवदी वस्तुनों बेजिक खबर होई जोई तो आपड़े खाली एक्जाम मा पास थावा पुर्तुनी पर नोलेज माटे बणी छी वासा राखू तटा टेक केर बबाई